वाइस वेलकम तो ओल अफ यू इन आवर चैनल निट्रैक तो वाइस तोड़ी वी वी आप तो डिव यू नोस्ट इंपोर्टेंट एंशी लाइन से जो कवर किये हुआ है वो संटेंस इस वो पारग्राप्स यहां पर इंपोर्डेंट है बिसकली मैं यहां पर आपको लर्न करवा रही हूँ आप उटिक मार करते जाओ पनी बुक पर बिसकली इसमें बताएं यह लाइस पेन आखिर कहते किसी है जो पीलेड होता है बर्ट से नच्रल डेथ का इसकी भी ओर्गैनिजम का वो उसकी लाइस पेन को रिप्रेजेंट करता है यह इंपोर्टेंट है तो है नोट डाउन दिस एक्स टीस इसमिलरली यहां पर देखो लिखा हूँ है अम आप मैंगो ट्री है जह मच शोट लाइस पेन आपको पीपल ट्री अके तो मतलब क्या होता है कि अगर पीपल ट्री से हम मैंगो ट्री का कम्पेर करते हैं तो काफी शोटर लाइस पेन होते हैं काफी छोटा लाइस पेन हैं एक मैंगो ट्री का पीपल ट्री से एक मैंगो ट्री का पीपल ट्री से कम्पेर ट्री से कम्पेर्स करते हैं पर सेकंड पेजिस पर जो लाइफ पें पी प्रेसंट किये गए है कुछ और गैनिसम के यह तो इंपोर्ट है यह तो आप कवर करो गई ही करोगे ठीक है यह आपको पता है कि चैप्टर कॉंसे प्रोडक्शन और गैनिसम सो बात यहां पर किसी होगी प्रोडक्शन की और यह कि तिदा टीन सब कि वो कवर किये है अपसे मोड़डान किजी साथ साथ में मेरे साथ ठीक है अब पर पताया गया is कुछ है हैं छो प्रेंग को यह म०ृून्स आप प्रेंग के फिर्बोडक्षन हो इक भी सब्चिकल आइसे, हैं ऊप्षप्रिंक प्रेंग निए कुछ आइश सो रहें प्रोडुक्रण का नुलाते हैं, प्रुदृ क्या करेगे , फ्रूब इधर मैंचूर अंद। नहुर इस स्वरी कि नुला आपर इस साइकल बुद्रीष आसे एक साइकल उन प्रॉथ इस साइकल उस्ट आधर। तब यह reproduction को enable कर दिया उसकी continuity को species mean generation after generation okay so i hope you understand कर पार रहे हैं कि reproduction नाची होता क्या है यह लास्ट है reproduction के चो cover up में last paragraph यह यहां पर यह पर यह लिप्रेसेंट कर रहे हैं कि reproduction चुह होते हैं वो कितने types की होती है इसपले two types sexual reproduction and asexual reproduction पस्चली यहां पर बात की गई है asexual reproduction की वो क्या बता रहे है when offspring is produced by a single parent with or without the involvement of chemite formation the parent with or without the involvement of chemite formation the reproduction is asexual and the next is asexual reproduction when two parrots that is opposite sex it's male or female participate in the reproduction and also involve fusion of male and female gametes and also involve fusion of male and female gametes that is called sexual reproduction basically इसे भी आप note down कीजिए साथ हे साथ में so basically आप मैं आपको बता देते हैं कि इन में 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 डिफ्रेंसिस क्या है यह sexual or sexual reproduction में so guys I think आज के लिए कितने काफी होगा कि आप यहां तक ही समझे लो कि इस चैप्टर में इसका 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 कंपेर करने पर शोटर लाइस्पेन आ रहा है अप्रोक्सिमेट लाइस्पेन कितना होता है कुछ और गाने समस्का and basically what is reproduction and what is type of reproduction कितने काइंस होते हैं इसके कितने इसके types होते हैं आसी फुले चैप्रोड को cover-up किया चाते हैं and basically जो भी पोड़ी होते होगे सब मोज रिप्रोड के लिए चाहेगे till then you can note down this and keep learning and most important one thing guys if you have any doubt regarding this chapter you have to ask me on the comment box I have to clear all your doubts regarding this chapter and and all subjects so a comment request guys if you have new on this channel so please don't forget to like, comment, share and subscribe so don't do this again guys if you have new on this channel so please don't forget to like, comment, share and subscribe to our channel thanks for watching and all the best